मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुरली में समझाए ओम शान्ती आज की तारिक है बीस दो दोजर चोविस के बाबा के साकार महावाक्य मेठे बच्चे तुम्हें तन मन धन से सच्ची रुहानी सेवा करनी है रुहानी सेवा से ही भारत गोल्डन एज बन जाएगा बाबा ने प्रिशन पूचा बे फिकर रहने के लिए सदा कौन सी बात याद रखो तुम बे फिकर कब रह सकेंगे बाबा ने उत्तर दिया बे फिकर रहने के लिए सदा याद रहे कि यह ड्रामा बिलकुल एकूरेट बना हुआ है जो भी ड्रामा अनसार चल रहा है, यह बिलकुल एकूरेट है, प्रेंतु अभी तुम बच्चे बेफिकर रह नहीं सकते, जब तुम्हारी कर्मा तीत अवस्ता हो, तब तुम बेफिकर बनेंगे, इसके लिए योग बहुत अच्छा चाहिए, योगी और ग्यानी बच्चे छ बाप ने समझा दिया कि देदारी मनुष्य को कभी भगवान नहीं कहा जा सकता, मनुष्य यह भी जानते हैं, पतित पावन भगवान ही है, श्री कृष्ण को पतित पावन नहीं कहेंगे, बिचारे बहुत मुझे हुए हैं, भारत में जब सूत मूझ जाता है तब शिप बाबा को आना पड़ता है बाब के बिना उसे कोई सुलजा ना सके वो ही पतिर पावन शिप बाबा है जिसको सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो सोभी नंबर वार परशारत उनसार भल यहां वैठे हैं रोज सुनते हैं तो भी ध्यान में यह नहीं आता है कि हम शिप बाबा के पास बैठे हैं वह इन में विराजमान हैं हमको पढा रहे हैं, पावन बना रहे हैं, युक्ती बतरा रहे हैं तुम सब दर्शन चक्करधारी बन, रचता और रचना की नौलज पाकर काम को जीत, जगजीत बनते हो, तो बह बाप पतिद पावन भी ठेरा, नई रचना का रचता भी ठेरा अभी बेहद का रज्य पाने के लिए तुम पुरुशार्त करो हर एक समझते हैं, हम शिप बाबा से रज्य भागया ले रहे हैं यह भी यथात रिती समझ नहीं सकते, कोई थोड़ा जानते, कोई तो बिलकुल ही नहीं जानते शिप बाबा तो कहते हैं, पतिद पावन मैं हूँ, मेरे से अगर कोई आकर पूछे तो मैं अपना प्रिचय दे सकता हूँ तुमको भी तो बाब ने अपना प्रिचय दिया है ना, शिप बाबा कहते हैं, मैं साधारन तन में प्रवेश करता हूँ यह साधारन तन है, जान के अंत में खड़ा है, पति दुनिया में खड़ा है, और फिर नीचे तपस्या कर रहे हैं इनको भी तपस्या शिप बाबा सिखला रहे हैं, राज योग शिप बाबा सिखाते हैं, नीचे आदी देव, उपर में आदी नाथ तुम बच्चे समझा सकते हो, हम ब्रामन शिप बाबा की संतान हैं, तुम भी शिप बाबा के बच्चे हो, परंतु जानते नहीं हो भगवान एक है बाकी सब ब्रदर्ज हैं यानि कि सब भाई भाई हैं बाप कहते हैं मैं अपने बच्चों को ही पढ़ाता हूँ जो मुझे पेच्चानते हैं उन्हों को ही पढ़ाकर देपता बनाता हूँ भारत ही सवर्ग था अब नरक है जो काम को जीतेगा वही जगजित बनेगा यानि कि जो पांच विकारों को जीतेगा वही जगजित बनेगा मैं गोल्डन वर्ड की साफना कर रहा हूँ अनेक बार ये भारत गोल्डन एज में था फिर आइरन एज में आया यह कोई भी जानते नहीं रचीता और रच्चना के अद्धी मद्द्ध को कोई जान करते नहीं मैं नौलज फोन हूँ यह है एम अब्जेक्ट मैं इनके साधारन तन में प्रवेश होकर नौलज देता हूँ अब तुम भी पुवित्तर बनो इन विकारों को जीतने से तुम जगर जीत बनेंगे यह सब बच्चे पुर्शाद कर रहे हैं तनमन धन से रुहानी सेवा करते हैं जिसमानी नहीं इनको स्प्रिचल नौलज कहा जाता है यह भगती नहीं है भगती का यूग है द्वापर्क्लियूग जिसको ब्रह्मा की 일단 कहा जाता है और सत्युतृतरता को ब्रह्मा का दिन कहा जाता है कोई गीता पाठी आये तो उनको भी समझाएंग गीता में भूल है गीता किसने सुनाई राज यो किसने सिखाया किसने कहा है काम पर जित पाने से तुम जगर जित बन जाएंगे ये लक्षमी नाराएन भी जगर जित बने है ना इनके 84 जनमों का राज बैठ समझाए कोई भी हो नालज लेने के लिए तो यहाँ आना पड़ेगा ना मैं तो बच्चों को पढ़ाता हूँ परंतु तुम्हारे में भी कोई इतना नहीं समझते हैं इसलिए गाएन है कोटो मे कोई कोई में कोई मैं जो हूँ जैसा हूँ कोई तो यह पांच परसेंट भी नहीं जानते तुम्हें बाप को जानकर पूरी रिती याद करना है मा में कमी याद क्यों नहीं करते हो बाबा कहते हैं मुझे को याद क्यों नहीं करते हो कहते हैं बाबा याद भूज जाती है तुम बाबा को याद नहीं कर सकते हो, यू तो बाब समझते हैं, यह मेहनत का काम है, फिर भी उर्षाद कराने के लिए पंप करते रहते हैं, अरे जो बाब तुमको शीर सागर में ले जाते हैं, बिशप का मालिक बनाते हैं, उनको भूल जाते हो, माया भुलाएगी भी टाइम लगेगा ऐसे भी नहीं कि माया को भुलाना ही है इसलिए ठंडे होकर बैढ जाओ नहीं पुर्शार्थ जरूर करना है बाबा कहते हैं माया से घबराओ नहीं ठंडे मत हो जाना पुर्शार्थ जरूर करना है काम पर जीत पानी है माम एकम याद करो तो भी करम बिनाश होंगे जैसे तुम बच्चों को बोलता हूँ वैसे कोई भी बड़े से बड़ा जज आएगा उनको भी बाब बोलेंगे न क्योंकि बाबा के तो सब बच्चे हैं बच्चे क्योंकि मै मैं तो उंचे से उंचा भगवान हूँ बाबा कहते हैं मैं तो उंचे से उंचा भगवान हूँ उंचे से उंची पढ़ाई मैं ही पढ़ाता हूँ प्रेंस प्रिंसे पत पाने के लिए बाब कहते हैं मैं इनको पढ़ा रहा हूँ यहीं फिर शिरी क्रिशन बनते हैं ब्रम राश योग दोनों चाहिए, विलायत में जाकर कहते हैं, हम राश योग सिखलाते हैं, परंतु वेतु सुख को काग बिष्टा समान कहते हैं, फिर राश योग कैसे सिखाएंगे, तो बच्चों को उच्छ आनी चाहिए, परंतु बच्चे अजु छोटे हैं, बालिग नहीं बालिग पने की हिम्मेद चाहिए, पाब बतलाते हैं, यह है रावन संपरदाये, तुम पकारते हो, पतीद पावन आओ, तो यह पतीद दुनिया है, यह पावन दुनिया है, तुम समझते होना कि हम नर्क वासी हैं, क्या यह देवी संपरदाये हैं, राम राज्या हैं, असूरी बुद्धि को देवी बुद्धि बनाने वाला कौन ऐसे चार पांच प्रिशन पूछो तो मुश्य सोच में पढ़ जाएं तुम बच्चों का काम है बाप का प्रिचे देना जाड तो धीरे धीरे बढ़ता है फिर बहुत प्रिदी को पाएंगे माया भी चक्री लग मरा फिर ने सिर पुर्शाद करना पड़े बिकार एकदम मा डालता है जो कुछ जंक निकाल पतित से पावन बना वे की कमाई चट हो जाती है फिर ने सिर मेनत करनी पड़े ऐसे नहीं उनको एलाउ नहीं करना है नहीं उनको समझाना है जो कुछ याद की यत्तर की पढ़ा वे सब खलास हो गया. एक दम नीचे गिर पड़ते हैं. फिर भी घड़ी घड़ी अगर गिरते रहेंगे तो कहेंगे, get out! एक दो बारी अजमाये जाएगा, तो दो बारी माफी मिली? बाबा कहते हैं एक-दो बारी अजमाया जाएगा दो बारी माफ़ी मिली फिर केस हो प्लिस हो जाता है फिर आएगा भी लेकिन एकदम डल्टी क्लास में भेंट में तो ऐसे कहेंगे न जो कमपद पाते हैं, उनको कहेंगे डल्टी क्लास, दास दासिय चंडाल, परजा के भी नौकर चाकर सब बनते हैं ना, बात तो जानते हैं, मैं इनों को पढ़ा रहा हूँ, हर पांच हिजा वर्ष के बात पढ़ाता हूँ, वह लोग लाकों वर्ष कह देते हैं, आगे चल कर यह भी कहने लग पढ़ेंगे, कि ब्रोवर पांच हिजा वर्ष की बात है, वो ही महभारी लडाई है, प्रन्तु याद की यात्रा में रहें, ना सके, दिन परती दिन टूलेट होते जाएंगे, गाया भी जाता है, बहुत गई, थोड़ी रही, यह सब इस समय की बाते हैं, बक की थोड़ा समय है, पाबन बनने में, लडाई सामने खड़ी है, अपने दिल से उचना है, हम याद की यत्रा पर है, जब कोई नया आता है, तो बच्चों को फारम जरूर भराना है, जब फारम भरे, तब उनको समझाया जाए, अगर किसको समझना ही नहीं है, तो फारम ही क क्या भरेगा, ऐसे तो धेर आते हैं, बोलो, बाब को पकारते हो, पतित पाबन आओ तो जरूर, यह पतित दुनिया है, तब तो कहते हैं कि आकर पाबन बनाओ, फिर कोई बनते हैं, कोई नहीं बनते हैं, बाबा के पास पत्तर तो धेर आते हैं, सब लिगते हैं, शिप बा अब भी कहते हैं मैं साधारन तन में प्रवेश करता हूँ इनको चुलासी जन्मों की कहानी सुनाता हूँ कि इनको ब्रह्मा बाबा को और कोई भी मनुश्य रच्ता और रचना के आद्धी मद्यांत को नहीं जानते हैं अब बाब ने ही तुमको बताया है यह चित्तर आदी बाबा ने दिब्या दिष्टी दे कर सब बनवाए हैं बाबा तुम आत्माओं को ही पढ़ाते हैं आत्माओं जट अश्रीरी हो जाती हैं इस श्रीर से अपने को अलग समझना है बाबा कहते हैं बच्चे देही भिमानी भव अश्रीरी भव मैं आत्माओं को पढ़ाता हू यह मेला है आत्माओं और प्रमात्मा का इसे संगम का मेला कहा जाता है क्योंकि प्रशोत्म संगम पर ही बाबा हम आत्माओं को मिलते हैं तो मेला ही हुआ बाकी कोई पानी की गंगा पावन नहीं बनाती है ये भी क्लियर किया बाबा ने जो गंगा है वो नहीं हमें पावन बना सकती बाप की शिरीमत ही हमें पावन बना सकती है अगर हम शिरीमत पर चलेंगे तो सादो, सांत, रिशी, मुनी, आली सब जाते हैं सनान करने, गंगा में सनान करने जाते हैं, अब गंगा पतित पावनी हो कैसे सकती, क्योंकि जो पानी है, वो तो आत्मा को छोई नहीं सकता, वो तो श्रीरी धुरू सकता, कैसे पावन हो सकती है, आत्मा सिर्फ ग्यान से पावन हो सकती है, वो भी श्रीमत बाव भगवान उबाज है न, काम महा शत्रू है, इस पर जीत पाने से तुम जगजित बन जाएंगे, गंगावा सागर तो नहीं कहते, यह तो ग्यान सागर बाब समझाते है, इन पर जीत पाने के लिए मा में कम याद करो, बस एक बाबा, उसे याद गरो, तो तुम पावन बन जा किसी को भी दुख न दो पहरा नमबर दुख है काम किटारी चलाना यहीं आदी मद्दे अंदुख देने वाला है सत्युग में होता नहीं वह है पावन दुनिया वहां कोई पतीत रहता ही नहीं जैसे तुम योगवल से रजय लेते हो वैसे वहां योगवल से बच्चा पैदा होता है रामा राज्या ही नहीं तुम लोग रावन को जराते हो पता ही नहीं पढ़ता कि कब से जराते आए हो राम राज्या में रावन होता नहीं यह बड़ी समझने की बाते हैं जो बाह बैट समझाते हैं समJाते तो बहुत अच्छा हैं प्रंतू कलब कलब जो जितना पड़े हैं उतना ही पड़ते हैं पुरुषार से सारा मालूम पड़ जाता है सूल सेवा की भी सब्जेक्ट है मनसा नहीं तो बाचा करमना बाचा तो बहुत सेज है पहले है मनसा अर्ठाथ मन मना भाब, याद की यत्रा में रहना है, चलते फिरते हर करम करते, बाप को याद करो, बस तभी करम बिनाश होंगे, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, बाबा से शिक्षा लेनी है, बहुत है जो बाप को याद नहीं कर सकते, ऐसे नहीं कहेंगे, कि ग्यान को या नहीं कर सकते मामेकम याद नहीं कर सकते याद नहीं करेंगे तो तागत कैसे मिलेगी बाबा कहते हैं जब तो मुझे याद ही नहीं करोगे तो तागत कैसे मिलेगी बाप सरव शक्ति मान है उनको याद करने से ही शक्ति आएगी इसको ही जोहर कहा जाता है करमना भी कोई अच होती है न यह है गुप्त समझने की बाते वो लोग योग योग कहते ही रहते हैं परंतु समझते नहीं कि योग से तुम बिशप की बात शाही लेते हो योग बल से ही वहां बच्चा पैदा होता है यह भी किसको पता नहीं है तुमको समझाया जाता है फिर भी आदा कलब के ब और तुम माया के मरीद यानि की माया के चेला बन जाते हो, फिर माया तुमको अभी भी नहीं छोड़ती है, अब तुमको शीप बाबा के मरीद बनना है, कोई भी देरधारी का मरीद नहीं बनना है, बहन भाई भी अब कहा जाता है, पवित्तर बनने के लिए फिर तो इससे भ उपर जाना है भाई भाई समझना है भाई बहन की दिश्टी भी नहीं ड्रामा उनसा जो कुछ चलता है बिलकुल एकूरेट ड्रामा बहुत एकूरेट है बाप तो बे फिकर है इनको तो फिकर जरूर रहेगा बे फिकर तब रहेंगी जब करमातित अवस्था होगी तब तक क कुछ न कुछ होता है योग अच्छा चाहिए योग के लिए बाबा अब जोर देते हैं इसके लिए कहते हैं घड़ी घड़ी भूल जाते हैं बाप उलहना देते हैं जो बाप तुमको इतना ख़्याना देते हैं उनको तुम भूल जाते हो बाप जानते हैं किसमे ग्यान है किसमें नहीं, ग्यानी कभी छिपा नहीं रहेगा, वे जट सर्विस का सबूत देगा, तो ये सब समझने की बातें हैं, अच्छा, मीठे मीठे, सिक्रा दे बच्चो प्रती, माद पिता, बाब दादा का याद, प्यार और गुड मोर्निंग, रुहानी बाग की रुहानी बच को नमस्ते, हम रुहानी बच्चो की, रुहानी बाद दादा को, शर्दा भरी, प्रेम भरी, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, इस मीठी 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 मुरली के लिए, दारना के लिए मुख्य सार, नमबर एक, माय कि बोक्सिंग में हार नहीं खानी है, पुरुशार्त में ठंडा हो बैठ नहीं जाना है, हिम्मत रख सेवा करनी है, नमबर दो, ये ड्रामा एकूरेट बना हुआ है, इसलिए किसी भी बात का फिकर नहीं करना है, करमातित अबस्ता को पाने के लिए एक बाप की याद में रह किसी देदारी का मुरीद नहीं बनना है, मुरली का वर्दान, शिरिमत प्रमान सेवा में संतुष्टता की विशेष्टा का अनुभव करने वाले सफलता मूरत भाव, कोई भी सेवा करो, कोई जीगासु आवे या नहीं आवे, लेकिन स्वेम से संतुष्ट रहो, निश्च काम जरूर करेगा, इसमें उदास नहीं हो, स्टूडेंट नहीं, बड़े कोई हरजा नहीं, आपके हिसाब किता में तो जमा हो गया, और उनों को संदेश मिल गया, अगर स्वन संतुष्ट हो तो खर्चा सफल हुआ, शिरिमत प्रमान कारिया किया तो, शिरिमत को माना यह स्वलता मूरत बनना है, सलोगन, असमर्थ आतमाओं को समर्थी दो तो उनकी दौई मिलेंगी, अम शान्ती